श्रीशिवाय नमस्तुभ्यम जेहु माता परवती फ्रेंड्स हरिताली का तीजगा वरत आने वाला है जिसे तीजगा वरत भी कहा जाता है इसमें पार्थिय शिव परिवार का अभिशे किया जाता है उनका पूजन किया जाता है तो दिखें आप घर पे किस प्रकार से बहुती सरल विधी से शिव परिवार का आप निर्मान कर सकते हैं आज की इस वीडियो में हम वही देखने वाले हैं तो आप चिकनी मिटी ले लें, काली चिकनी मिटी जो आती है कुमार के यहाँ पर भी आपको मिल सकती है, नहीं तो आप अपने गमले की मिटी भी ले सकते हैं, किसी पार्क या फिर किसी क्यारी से भी आप मिटी ले सकते हैं, बस हमें तुलसी की गमले से मिटी नहीं लेनी है, साथ में एक बेल पत्र ले लें बेल पत्र लेने से क्या होता है कि जो भी क्रीमी आदी के दोश होते हैं मिटी में वो सब दूर हो जाते हैं एक पानी ले ले चिकना करने के लिए और एक प्लेट ले ले मूर्तियों को रखने के लिए हरतालिक अतीज के वरत में विशेश महत होता है पार्थे मूर्तियों का ही पूजन किया जाता है तो यहाँ पर देखे शिव परिवार हम बनाएंगे तो सबसे पहले हम शिवलिंग का निर्मान करते हैं तो अपने अकॉर्डिंग आप छोटा या बड़ा किसी भी प्रकार का शिवलिंग बना सकते हैं फ्रेंट जिन मूर्तियों को हम स्वेम अपने हातों से बनाते हैं उसमें हमारी शद्धा भक्ती भावना होती है और यह मूर्तिया इको फ्रेंडली भी होती है तो इन्हें जब हम विसरजित करते हैं तो हमारी जो प्रकरती है उसको किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होता है तो यहाँ पर देखिए हमने शिवलिंग बना लिए हैं आप बड़े चोटे जैसे चाहें वैसे भी बना सकते हैं और इसके बाद में हम जलहरी बनाएंगे तो इस तरीके से देखिए हम बट लेते हैं मिट्टी को इस तरीके से गोल गोल रोल कर लेते हैं जलहरी इस तरीके से नीची का जो पार्ट होता ने वो जलहरी होती है तो ऐसे मिटी लेंगे और ऐसे उसको हम थोड़ा सा शेप दे देंगे और उसके बीच में हम शिवलिंग को स्थापित कर देंगे और अच्छे से इसे हम फोल्ड कर देंगे यानि कि शिवलिंग की हम करते रहना चाहिए जैसे कि नमहाः शिवाय गौरी शंक्राइए नमहा या गौरी मया की आप जै भी बोल सकते हैं देखिए हम ने शिवलिंग तैयार करनी है शिवलिंग को हम इस तरीके से बेल पत्र के ऊपर विराज मान कर देंगे और इसके बाद हम बनाते हैं देखें हमे इस तरीके से पिंडाकार बना लें थोड़ी छोटी जैसे थोड़े थोड़े छोटे तो गणेशी बना लें और थोड़े से बड़ी बना लेंगे हम पारवती मैया यहां पर देखिए यह जो मूर्तियां है आप चाहें तो हर्तालिका तीज या फिर जो भी आपका पूजन है हरियाली तीज का है या सावर में आप इसका यूज कर रहे हैं शिवरात्री के दिन आप पारथी मूर्तियों का पूजन कर रहे हैं तो एक दो दिन पहले भी बना सकते हैं या फिर आप सेम डे भी आप बना सकते हैं इस तरीके से तो देखिए यह हमारे शिवलिंग हमने तय प्यार कर लिए हैं पूजा करने के लिए और यहां पर हमने थोड़े चोटे साइज के गणपती बनाए हैं और इसी के साथ में हमने बनाई है पारवती मया मूर्थिया बनाने के बाद में आप थोड़ा सा चंदन या फिर यहां पर अक्षद जरूर पित कर दे नहीं तो वीडियो पूजा सामिगर का वीडियो और बहुत सारी वीडियो चैनल पर आचुके हैं आप उन वीडियो को भी जरूर चेक आउट करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए शेशिवान मस्तुभ्यम जैहो माता पारवती